गुद मार्निंग स्टूडेंट सुनराइज एजुकेशन में आपका सौगत है आज हम इंग्लिश के अंडर पार्ट 17 करेंगे क्लास 11 के लिए ठीक है पार्ट 16 में इससे पहले हमने जो ये लेसन कर रहे हैं जिसका नाम है Beautiful White Horse Summer गर्मियों के दिनों का एक सुन्दर गोड़ा जिसकी एक स्टोरी चल रही है दो भाईयों के बीच में एरम और मुराद के बीच में ठीक है जिन्होंने एक गोड़ा पकड़ लिया है और गोड़े की सवारी कर रहे है एरम को ये लगता है कि गोड़े को चुराना तब तब चुराना नहीं होता जब तक हम उसे बेश देते हैं अगर बेशते हैं तो चुराना हुआ है नहीं बेशते हैं तो कैसा चुराना तो उन्होंने गोड़ा आला कि मुराद एक तरह से गोड़ा किसी से छीन के लाया है और वो अब जो है एरम की विश्पूरे करना चाहता है कि वो गोड़े पे सवारी करें ठीक है जिन लोगों ने उसको 16 वीडियो नहीं देखा है उसको 17 वीडियो समझ में नहीं आएगा इसलिए आप पहले 16 वीडियो को देख लेजिए ताकि 17 वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ जाए इन लेस्ट दैन थ्री मिनाट्स वी वर्क और ओली एविन्यू लगबग तीन मिनट के अंदर मुराद आगे गोड़ा चला रहा है एरम पिछे बैटा हुआ है एरम को भी गोड़ा चलाना नहीं आता मुराद उसकी विश्पूरी करने के लिए गोड़ा लेकर आया है ठीक है और देन दो होर्स बिगेन तो ट्रोट और गोड़ा फिर डुल की जाल से चलने लगा हवा एकदम नहीं थी लवली ब्रेथ एकदम से हम अच्छे से सांस ले पा रहे थे हमें काफी आनन आ रहा था गोड़े की सावरी करकर ठीक है यह अपने आपको गैरुगलेनियन फेमिनरी से मानते थे और इनको मानना तक हमारा परिवार इमानदार है हमने कोई चोरी नहीं की है हम गोड़े को थोड़ देर चलाएंगे और वापस महीं बान लेंगे जहां यह था ठीक है और गोड़ा लेकर कौन आया है मुराद लेकर आया है दा फील आप गोर्ष रनिंग वास वंडरफुल गोड़े का जो चलना है वो बहुत ही आशिर जनक था माई कजीन मुराद जो की हमारे फैमिली में सबसे पागल और संकी लड़का समझा जाता था वो अब गाना गाने लगा and I mean बिगें टू रोड मेरा मतलब है वो गाना नहीं गाता था धारता था यानि उसके आवाज थोड़ी मूटी थी ठीक है यानि अब जो है दोनों गोड़े की गोजरा अभी भी इन दोनों को यह लगता है आपने बोड़ा चुराया नहीं है हम तो केवल थोड़ी सी यात्रा करेंगे उसका आनन उठाएंगे रोमांचीत होंगे और गोड़े को वापस वहीं बान देंगे गोड़े यह दोनों एफोर्ट नहीं कर सकते क्या कि यह दोन देंगे लिए इस परकार पूरु जो में वेक्तिकत गुण होता है इसी तरह से मुराट में भी पूरु जो की तरह गुण है जो हरी हम वाज और अंकल खुजरो अन अन्वरमस मैं वित पावरफोल हैं बलेक हैर और यह दिए जा जेकल अन बाब़े गडरे पावान में a man of so furious in temper so irritable so impatient that he stopped anyone from the talking by rolling it was no harm pay no attention to it अब देखो अब मुराद को कस्मे में सभी लोग पूरुजो की तरह मानते देख जिसकार पूरुजो है पागल ले उसे वर ये भी जोड़ा सन की है और लेकर कहता है कि मेरे चाचा खुजरो जो है वो भी इसी तरह है उनकी लबी-लबी मुचे हैं सेंज जॉली वेली में रहते हैं कापी जोसिले हैं सभाव में और irritable परिशान हो जाते हैं हर एक बात पे so impatient अधेरिशीले की बात वो लोगों को ये कहकर रोक देते हैं धाड कर धाड़ते हैं लोगों के साबने और उन्हें रोक देतें और उन्हें कहता है 80, no हाद, कोई परिशान ही नहीं है इसकी तरफ ध्यान मत दो क्यानी उसका चाचा भी है चाचा कöyle कोई समझिया लेकर चाचा के पास कोई जाता तो वो उसे ये कह देते हैं कोई परिशान ही नहीं इसकी तरफ ध्यान मत दो आगे बढ़ो ठीक है इस तरीके से लेकर कि ये कहना चाहता है कि एरम का जो दोस्त है और उसका चाचा जो है इतरह से गर्व गयलेन फैमिली में जोसी लेवेकती है सनकी लोग है ठीक है यही जो कारण है कि यही बात है जिसके बारे में सभी लोग बात करते हैं यही बात करते हैं एक बार की बात है मेरे चाचा का बेटा एरक जो की आठ साल का था ब्लोग टू दो बार्बर शॉप बार्बर शॉप के उपर गया यही नई की दुकार पे गया फैरिस फादर वास हेविंग मौस्टेकल ट्रिबिन टू टेल हिम देर हाउस वास और भाय एक बात है मेरे चाचा का बेटा एरक जो है वह चाचा के पास गया और चाचा नई के पास में अपनी मुझे सैट करवा रहे थे और उसने कहा कि हमारा गर आग लग गई है ठीक है लेकिन लड़का कह रहा है तुम्हारा घर आगस में है तो नुकसान कैसे नहीं है तो खुजराव रोड खुजराव ने जोड से धाड़ा इना इट इस नो हाग कोई हानी नहीं है आई से मैं कहता हूँ इस तरीके से लेकिन अरव यह बताना चाहता है कि मुराज जो गड़ा लेके आया वो भी संकी है उसका चाचा भी संकी है कोई बात को सीरियस सा नहीं लेते हैं ठीक है मैं कजिन मुराज वास कंसिड़र नेचरल डिसेंट आप दिस मैं मेरा चचेरा भाई मुराज भी जो है सौबविक तोर पे पूर मुर्ती माना जाता है इस आदमी का यानि मेरे चाचा के जैसा ही है ठीक है अल्दो मुराज फादर वास जेरो अलगी मुराज के पिताजी जेरो भी वास फ्रेक्टिकल और नटिंग अल्स जो काफी फ्रेक्टिकल है नटिंग या उसके ज्यादा कोछ निए वो वेवार वादी है वेवारिक चीज़ों पर जदर ध्यां देते हैं यही हमारे कस्भे की बात है ठीक है यानि वो अपने कस्भे की बात बताना रहा है कि हमारा कस्वा इमानदार है मुराद हुआ मेरे चाचा खुजरो जो है सनकी है उसके पापा चजरो काफी फ्रेक्टिकल है यह इस तरह से स्टोरी वो आगे बढ़ा रहा है और गोडे के साथ अपने अनुबह को आप के साथ में शेयर कर रहा है ठीक है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि a man could be the father of his son's flesh एक पिता जो है वह अपने बेटे की तरह हो सकता है could be the father of his son's flesh एक पिता जो है बेटे की तरह हो सकता है लेकिन एक बेटा अपने पिता की तरह हो यह आप से नहीं है यह यह कहना चाहता है but that didn't mean that he was also his father of his soul लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि बेटे के अंदर पिता की आत्म हो ज़्यादा तर बेटे जो होते हैं पिता से अलग होते हैं कई बात पिटा जो है बेटी की तरफ हो सकते हैं, ठीक है? The distribution, क्योंकि जैरोग जो था, साफ फ्रेक्टिकल वेक्ती था, और उसका बेटा मुराद जो था, काफी संकी था, ठीक है, अजब की मुराद समझदारी वाली बात नहीं करता था, woh कोई से भी गोडा उटा के लिए आ जाता था, रौमाचीत बाते करता था, इ熱 हुद फूस्टा था, सोतन तर रहता था, अनुसस्थाति का पहला नहीं करता था, ठीक है? the distribution of various kind of spirit of our tribe had been from the beginning capricious and vagrant हमारे जो वित्रन है हमारे सकस्बे के अंदर आत्माओं का जो वित्रन था यानि हमारे कस्बे में जो वेक्तियों की सोच थी वो सब अलग अलग थी कुछ लोग तो मनमोजी थे कुछ आवा रहा थे Capricious का मतलब होता है मनमोजी कुछ आवा रहा We road and my cousin Murad sang मैं गोड़े पे बैटा रहा मेरा चचेरा भाई जो है गाना गाते रहा और हम आगे बढ़ते रहे गोड़ा कौँ चला रहा था Murad अभी लेकर गोड़ा चलाने की नहीं आता क्योंकि उसकी इच्छा है गोड़ा चलाने के लिए आता नहीं है वो केबल बैटा हुआ है उसकी पीट के पीछे For all Anybody new We still in the country Where at least according to Some of our neighbors We belong यानि अब भी हम ऐसे देश में थे कि जहां हमारे पड़ोसी ये कह सकते थे कि हम उनसे सम्मदित है We let the horse run as long as it is felt like running हमने गोड़े को तक तक दोड़ा ते रहा दोड़ा ते रहे जब तक की दोड़ा गोड़ा दोड़ता रहा आगे बढ़ता रहा गोड़ा At last my cousin Murad said अन्त में मेरे चचरे भाई मुराद ने कहा Get down अब गोड़े से हम नीचे उतर जाते गोड़ा ठक गया होगा I want to ride alone लेकिन मैं अकेले गोड़ा चला ना जाना था ठीक है Will you let ride alone I ask इसलिए मैंने अपने चचरे भाई से पूचा क्या मैं गोड़ा चला सकता हूं अकेले That is up to the horse My cousin sat get down अभी तो तुम नीचे उतर जाओ ये गोड़े पे depend करता है कि वो तुमें अकेले ले जाएगा का नहीं ले जाएगा We shall see He said Don't forget that I have a way with horse चलो हम देखते हैं उसने का कि हमें गोड़े के साथ एक रस्ता बनाना चाहिए यानि गोड़े के साथ निपटना आना चाहिए गोड़े के साथ में बाचित करना आना चाहिए उससाथ मेल मिला पाना चाहिए तभी हम गोड़े के सावारी कर सकते हैं और अभी एरम जो है उससे गोड़े की इतनी समझ नहीं थी ठीक है Well I said Anyway You have with a horse I have also लेकिन एरम ने जित की कि तुम गोड़े के साथ में समंध बना सकते हो तो मैं भी बना सकता हू For all the sake of our safety He said Let's hope so Get down चलो नीचे उत्रो हमारी सुर्क्षा के लिए मैं आसा करता हूँ ऐसा ही हो तुम में भी गोड़ा चलाना आजाए All right I said But remember you have go to Let me try to ride along तब मैंने का ठीक है सब कुछ लेकिन याद रुको तुम मुझे अकेले ही गोड़ा चलाने दोगे तुम मेरे पाँ आगे नहीं गटोगे I got down and my cousin मुराद kicked his heels into the horse मैं नीचे उत्रा और मेरे चचेरे भाई ने गोड़े की पीट पे अपनी एडिया मारी and shouted और चिलाया वजीरन गोड़े का नाम दिया उसने वजीर के वजीर दोड़ो चचेरा भाई जो है उसने मुझे तो नीचे उतार दिया और खुद गोड़े को लेके आगे बढ़ा क्योंकि चचेरा भाई अभी उसे गोड़ा चलाना नहीं देना चाता उसे ऐसा लगता है कि मैं घिर जाओंगा मुझे गोड़ा चलाना नहीं आता गोड़ा एकदम से पीचे की पैरों पे खड़ा हो गया बहुत तीज गती से आगे बढ़ा ऐसी गती मैंने पहले कभी नहीं देखी मैं कोजिन मुराद रेस्ट दा होर्ष अक्रोस दा फिल्ड ऑफ ड्राइग गरास एन इरिगेशन डिचेस मेरा चचेरा भाई जो है सिच्चाई की खाईयों से होते हुए गोड़े को आगे लेकर बढ़ा सुखी गहस भी थी बीच में और कई खाईयों को गोड़े से पार किया फाइफ विनेट्स है रिडर्न और पाँच मिन बाद मों वापस आ गया ड्रिपिंग वेट और काफी गिला हो गया था पसीना आ गया था उसे सन वाज कमिंग अब सूरी उपर की तरफ बढ़ रहा था अब मैंने का चलो मेरी बारी है अब मेर गोड़ा चलाता हूँ मेरा चाचरा भाई गोड़े से उत्रा और राइड ही सैड और उसने का चलो तुमाई इती इचाए तो बैठ जाओ नहीं ध्यान रखना घिर गए तो फिर मुझे मत कहना ठीके और मैं गोड़े की पीट पे बैठ गया और फिर कुछी सनवाद में मैंने एक डर मैसुस किया मुझे डर लगा कि कही गोड़े से घिर न जाओ गोड़ा तो हिला ही नहीं मैं बैठा रहा गोड़ा हिला ही नहीं मुझे कभी डर लग रहा था मेरे चचरे बाई ने का इसकी मसल्स पे मारो अपनी एडी से मारो पैरो से पीट पे मारो तुम किसका इंतजार कर रहा है या वी अब गोड़े को वापस वहीं बादना है जहां से हम लेके आए थे इससे पहले की सवेरा हो जाए यानि अभी पूरी सुवह हुई नहीं थी इस पांच छे बजे का समय चल रहा था ठीक है मैंने भी गोड़े की मसल पे किक मारें और वन्स अगे बड़ा और वो हिन हिना या शनौर्टेट का मतलब हिन हिना ना then it rear का मतलब हाक ना होता है ठीक है then it began to run और फिर दोडने लगा I didn't know what to do मैंने चानता था क्या करें instead of running across the field to the irrigation ditches the horse ran down the road to the vineyard of the Dikran Halvian where it begins to leave our vines अब देखो गोड़ा जो है खेतों में दोडने की बज़ए वो सीगाड irrigation ditches की तरफ चला गया मतलब सिच्चाई की खाईयों की तरफ चला गया ठीक है horse ran down to the road और फिर road पे आ गया फिर वो दाकों के खेत में आ गया और दाकों का खेत डिकरन में पड़ता था ठीक है डिकरन Halvian फिर वो वहाँ से होते हुए बिगें टू लीप आवर वाइन्स फिर वो दाकों के खेतों की तरफ आगे बढ़ा and the horse lived over seven vines एक बार तो गोड़ा इतना तीज दोड़ा की वो साथ डखों के पेड़ों के उपर से कूद गया I fell और मैं निचे गिर गया क्योंकि लेकर को गोड़ा चलाना नहीं आता था और गोड़ा इतना तीज दोड़ा की वो गोड़े के उपर से गिर गया then it continued running और वो बार में दोड़ता रहा ठीक है और दोड़के आगे चला गया और मैं पीचे गिर गया मुराद नहीं से चेताव ने दी ही थी के भई तुम मत जाओ लेकिन वो माना नहीं और वो गिर गया ठीक है गोड़ा आगे बढ़ गया मैं करजीन मुराद केम रनिंग डाउं दोड़ते हुआ आया I am not worried about you मैं तुमारे बारे में चिंटित नहीं हूँ he shouted उसने का we have got to get the horse हमें गोड़े को जल्दी प्राप्ट करना होगा you go this way I will go this way तुम उदर जाओ मैं इदर जाता हूँ if you come upon him यदि तुम उसको गोड़े को पाओ be kindly उदार रहना I will be near मैं नजदी की रहूंगा यानि हमें जल्दी से गोड़े को डोड़ना है और वहीं पे पहुँचाना है जहां हम से हम उसे लेकर अगर नहीं मिला तो लोग हम समझेंगे कि हमने गोड़े को चोरी कर लिया है I continue down the road और मैं भी गोड़ पे चलता रहा मैं कजीं मेरा चचेरा भाई मुराद भी चलता रहा वेंट अक्रोस दे फिल्ड हम खेतों से होकर गुजरे तो अर्ड इरिगेर्ट रिचेस सिचाई की खाईयों से होकर गुजरे लेकिन हमें गोड़ा नहीं मिला मुराद की तीवरी चाती की गोड़े को वापस महीं बान देते नहीं तो लोग हम समझेंगे हमने गोड़े को चोरी किया लग बग आदा घंटा लगा गोड़े को दूनने में और उसे वापस लाने में आदे घंटे बाद में गोड़ा वापस मिल गया और राइट ये सेट जंप आउन उसने का चलो कुदो तो वोल वर्ड अवेक वाट विल वी डू आई सेट कि अभी पूरी दुनिया जगने वाली है मतला सवेरा होने वाला है कूद के जल्दी से बैठ जाओ फिर मैंने आहरेम ने का मैंने का हम क्या करेंगे वैली सेट तो उसने का वी विल आईदर टेक हिम बैग और हाइड हिम अंटिल तुमारो वर्निंग चलो हम गोडे को ऐसा करते है या तो वापस ले जाते है या फिर ऐसा करते है कि गोडे को छुपा देते है कल सुबह के लिए कल सुबह और हम जो है रोमान्चित यात्राय करेंगे ठीक है गोड़े की सवर ही करेंगे फिर उसको वापस वहां सहूर्थ कर देंगे जहां से हम लेकर आए है इडिन्ट साउंड वरीड वो चिंतित नजर नहीं आ रहा था and I knew he had hide him and not take him back और मैं जानता था कि मेरा चचेरा भई इसे छुपा देगा ठीक है और उसे वापस नहीं देगा ठीक है क्योंकि उसको और ज्यादा यात्रा करनी थी गोड़े की सवारी करनी थी not for a while any rate इस दर से तो वो अब इस गोड़े को नहीं देगा इस तरीके से तो गोड़े को वो वापस नहीं देगा क्योंकि उसे मज़ा आ रहा था गोड़ा चलाने को where we will hide him I said हमने का इस गोड़े को कहां चुपाए मैंने का I know FLSE said मुरा ने का मैं जानता हूँ कि उस इस इस तान की चुपा देते कल और हम चलाएंगे इस गोड़े को how long ago did you steal this horse I said फिर मैंने का तुमने इस गोड़े को कब चुराया लेकर आयो बिना पूचे लेकर आयो तो इसका मतलब इस चुरा नहीं हुआ हाला कि हम बेजना नहीं चाहते हैं लेकिन बिना पूचे लाना मतलब चुरा नहीं ठीक है तो मुराद क्या कहता है it suddenly dawned on me he had been taking this early morning ride for some time and had come for me this morning only because he knew how much I longed to ride अब वो कहता है it suddenly dawned on me कि सुबह मेरे उपर हो गई थी और वो इसी सुबह को गोड़े को लेकर आया है ठीक है he had been taking this early morning ride for some time कि कुछ समय के लिए गोड़े को चलाने के लिए आज ही लेकर आया है और क्यों लेकर आया है क्योंकि तुमारी कापी इच्छा थी कि तुम गोड़े की सवारी करना चाहते थे who said anything about stealing a horse he said मुराद ने का कि तुमें किस ने का कि मैंने गोड़ा चुराया है मैंने गोड़ा थोड़े चुराया है चुराया होता तो मैं बेशता मैं तो हम दोनों की सवारी के लिए लेकर आया है anyhow I said how long ago did you begin riding every morning फिर मैंने का how long ago कब से तुमने गोड़े की सवारी करना प्रार्म किया not until this morning he said कि इस सुबह से पहले तो नहीं यानि मैंने आज ही इस गोड़े को लेकर आया हूँ इससे पहले मेरे पास ये गोड़ा नहीं था और मैं तुमारे लिए भी ये गोड़ा लेकर आया not until this morning he said are you telling the truth I said लेकर ने का मैंने का कि तुम सच बोल रहे हूँ एरम ने का सच बोल रहे हूँ एरम नौ साल का है उसका भाई भाई भी लगभग 10-15 साल का ही है जादा बड़ा नहीं of course not he said निसंदे नहीं but we are found out that's what you are to say कि यदि हम पकड़े जाते हैं तो लोग कहेंगे कि हमने गोड़ा चोरी किया है ठीक है जब तो पकड़े नहीं जाते हैं लोग कैसे कह सकते कि हमने गोड़ा चोरी किया है हम बेचेंगे ते हम तो सवारी करेंगे I don't want both of us to be liars लेकर कहता है कि हम दो मैंने चाहता कि लोग हमें जूटा कए all you know is that we started riding this morning ठीक है और all you know वो लेकर कहता है मुराद तुम जानते हो कि हमने इसी सुबह जो है गोड़ा चलाना फ्रारंट किया है all night I said फिर मैंने का चलो ठीक है दोनों का मत यह है कि इसी सुबह गोड़ा चलाना करन किया है हमने गोड़ा चुराया थोड़ी है चुराया होता था हम बेस थे हम तो सबरी आने के लिए लेकिन लेकर कि दिमाग में डाउट है कि लोग हमें जूटा कहेंगे चूर कहेंगे ठीक है वह गोड़े को जो है सांती से आगे ले जाने लगा और वहाँ भी अनाजगर आया अनाजगर किसका अनाजगर था यह विनियार दाको के खेटी का अनाजगर था मतलब वहाँ दाके एकटे की जाने जो की किसानों का एक गर्व था यानि पहले यह दाके बहुत होती थी अब कम होती है नेम्ड फैट जवैन जो किसान के खेट से यह गुजर रहे है उस किसान का नाम फैट जवैन है देर वाज सम ओट्स और ड्राइग अलफा लववा इन दे बेरन वहाँ पे कुछ सुके अंजील और अलफा लववा भी थे जो हम देख पा रहे थे वी बिगेंड वाकिंग होम और अब हम जो हैं घर की तरफ चलने लगे ठीक है इट वाज जन्ट इजी ही सेट तो गेट दे होर्स तो बिहेव सो नाइसली मुराद ने कहा कि गोड़ा हमारे साथ अच्छा वैवार करें यह एजी नहीं है हमें गोड़े को कबू करना होगा एट फर्स इट वांटे टू रन वाइल्ट पहले तो वो जन्गली रूप से दोड़ना चाता है बट आई हैव टोल्ड यू जैसा मैंने बताया आई हैव एवेविट होर्स मेरा गोड़े के साथ एक तरीका है आई केट इट वांट तो दो अनिधिंग आई वांट इट तो ऑर्स अंडर्स अंडर्स्टैंड मी गोड़ा मुझे समझता है ठीक है पिर अरंब ने का मुझे क्यों नहीं समझता कि योंकी मुराद को पता है अगर हम उसे कंट्रोल करे उसे प्यार करे तो दीरी दीर हमें समझना शुरू हो जाता है और हमें गीराता नहीं है ठीक है I have an understanding with horse, he said. उसने का, मेरी गड़े के साथ में understanding है. Yes, but what sort of understanding, I said. लेकक ने का, कैसी understanding है तुमारी गड़े के साथ कि तुमें नहीं गिरा दा और मुझे गिरा देता है? ठीक है? Well, I said, a simple and honest one. कि मेरी तो, उसने का, मेरी है कि अच्छी, simple and honest understanding है. Well, I said, I wish I knew how to reach an understanding like that with horse. लेकर ने का, कास, मेरी भी तुमारी तरह गड़े के साथ अच्छी समझ होती, तो मैं गड़े से गिरता नहीं और अच्छे से गड़ी पे सवारी करता है. बाकी कल पढ़ेंगे. ठीक है? ओके.